मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। मैं एजाज मंसूरी आपका अपने YouTube चैनल Iqra English class पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज हम समझेंगे My School का निबंध। देखिए, बहुत ही आसान भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये दो स्क्रीनशॉट हमने लगाए हुए हैं। पहला जो प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, ये पूछा गया है कक्षा सातवीं 2019 के वार्षिक परीक्षा का पेपर है, उसमें प्रश्न पूछा गया है। देख सकते हैं आप, My School का निबंध यहाँ पे आपको दिख रहा है चौथे नंबर पर। मैं एक बार प्रश्न आपको पढ़ के बता देता हूँ ताकि आपको उससे आसानी से समझ में आ जाए कि प्रश्न किस तरह से आता है परीक्षा में। प्रश्न है, write an essay on any one of the following topics. नीचे लिखे गए विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है, और नीचे वाला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन तो सेम ही आता है कक्षा छठी, सातवीं या आठवीं तीनों के लिए। दस नंबर का My School का निबंध पूछा जाता है। तो इसमें भी यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये यहाँ पे My School का निबंध पूछा गया है। तो इसे शुरू करते हैं हम आसान भाषा में। पहला पॉइंट है, my school name is government middle school Richhi. मेरे विद्यालय का नाम शासकीय माध्यमिक विद्यालय रिछी है। अब यहाँ पर जो गवर्नमेंट मिडिल स्कूल रिछी जो लिखा है, इसकी जगह आप अपने स्कूल का नाम लिखेंगे जिस भी स्कूल में आप पढ़ते हैं। गवर्नमेंट यानी शासकीय, मिडिल यानी माध्यमिक, रिछी गांव का नाम या सिटी का नाम, आप जिस गांव, आपका स्कूल जिस गांव या जिस सिटी में, उस जगह का नाम आ जाएगा। तो पहले पॉइंट का अर्थ ये हुआ, my school name is government middle school Richhi. मेरे विद्यालय का नाम शासकीय माध्यमिक विद्यालय रिछी है। दूसरा पॉइंट देखते हैं, it is a big school. यह एक बड़ा विद्यालय है। इसकी जगह आप ये भी लिख सकते हैं, it has a big building. इसका भवन बड़ा है, इसकी इमारत बड़ी है। तीसरा पॉइंट है, it is the best school in the village. यह गांव में सबसे अच्छा स्कूल है। It is the best, the best यानी सबसे अच्छा। यहाँ पर बेस्ट जो है सुपरलेटिव डिग्री है, किसकी? गुड की। गुड यानी होता है अच्छा, बेटर यानी उससे अच्छा, और बेस्ट यानी सबसे अच्छा। तो तीनों में जो सबसे बड़ी डिग्री है सुपरलेटिव डिग्री, तो बेस्ट का मतलब होगा सबसे अच्छा। मतलब जो हमारे गांव में हमारा स्कूल जो है सबसे अच्छा स्कूल है। अब यहाँ पर विलेज की जगह आप, आपका स्कूल सिटी में हो तो आप यहाँ पर इन द सिटी कर सकते हैं। एक बार फिर से देखते हैं, it is the best school in the village. यह हमारे गांव में सबसे अच्छा स्कूल है।
अब इट इज़ का यूज़, इट का यूज़ हम यहाँ पे क्यों कर रहे हैं? जैसा कि आपने देखा पहला पॉइंट क्या लिखा था हमने, My School, है ना। दूसरा पॉइंट और तीसरा पॉइंट और जितने भी आगे पॉइंट आएंगे उसको हम इट से, इट से उसकी शुरुआत कर रहे हैं। तो My School की जगह पर इट क्यों रखा? पहले तो ये समझते हैं कि इट है क्या। इट है एक प्रोनाउन। प्रोनाउन मतलब सर्वनाम। सर्वनाम किसे कहते हैं? संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं, है ना। अब My School, My School हम दस, दसों पॉइंट में लिखेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, बार बार my school my school repeat होगा। तो सर्वनाम वे शब्द होते हैं जो संज्ञा के बदले या संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं ताकि संज्ञा की पुनरावृत्ति या दोहराव ना हो, है ना। My School का दोहराव बार बार हो रहा है, इसलिए उसके स्थान पर हम इट का, इट सर्वनाम का प्रयोग करेंगे। अब देखते हैं चौथा point, it has ten rooms, इसमें दस कमरे हैं। इसमें किसमें? My School मतलब मेरे विद्यालय में दस कमरे हैं, है ना। इट इन द सेंस इसका निकलेगा यहाँ पर अर्थ कि मेरे विद्यालय में, क्योंकि इट का प्रयोग हमने उस मा, My School को हटाने के लिए किया है, उसके स्थान पे किया है, संज्ञा के स्थान पे इट सर्वनाम का use. It has ten rooms, मेरे विद्यालय में दस कमरे हैं। अगला पॉइंट है इट हैज़ टेन टीचर्स, मेरे विद्यालय में दस शिक्षक हैं। Next point, it has three hundred students, मेरे विद्यालय में तीन सौ विद्यार्थी हैं। स्टूडेंट्स यानी विद्यार्थी, टीचर्स यानी शिक्षक और रूम यानी कमरे। अगला पॉइंट देखते हैं बच्चों, it has a big library, मेरे विद्यालय में एक बड़ा पुस्तकालय है। बिग यानी बड़ा, लाइब्रेरी यानी पुस्तकालय जहाँ पर बुक्स वगैरह रखी रहती है पढ़ने के। आठवां point, it has a big playground, मेरे विद्यालय में एक बड़ा खेल का मैदान है। It has a beautiful garden, मेरे विद्यालय में एक बहुत ही सुंदर उद्यान है। गार्डन यानी उद्यान, ब्यूटीफुल यानी सुंदर। अब ब्यूटीफुल यहाँ ब्रैकेट में इसलिए लिखा है, अगर आपको ब्यूटीफुल की स्पेलिंग में कठिनाई होती है याद करने में तो आप सिर्फ इतना भी लिख सकते हैं इट हैज़ ए गार्डन, तो भी चल जाएगा। लेकिन, अ, उम्मीद करता हूँ कि आप इसे याद करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आप जितना अच्छा अपने निबंध को बनाएंगे उतना अच्छा आपको मार्क्स मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि आप ब्यूटीफुल नहीं लिखेंगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, मार्क्स तो आपको मिल जाएंगे, लेकिन आप अपने निबंध को और अच्छा बना सकते हैं, जिससे कि एग्ज़ामिनर जो परीक्षा की कॉपी आपकी चेक करते हैं उनके दिमाग पे एक अच्छा इम्प्रेशन पड़े, ताकि उनको लगे कि ये बच्चा अच्छा है, पढ़ने पढ़ने वाला है, ताकि अगर आपकी कोई से दूसरे क्वेश्चन में कुछ थोड़ी बहुत गलती होती है तो उसे नज़रअंदाज करके उसके नंबर भी आपको दे देते हैं। दसवां पॉइंट है इट हैज़ गुड टीचर्स. मेरे स्कूल के शिक्षक बहुत अच्छे हैं। गुड यानी अच्छे, टीचर्स यानी शिक्षक। आप गुड लिखो, इतना भी लिख सकते हैं आप, इट हैज़ गुड टीचर्स तो भी चल जाएगा, लेकिन आप अपने निबंध को अच्छा बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, गुड की जगह वेल एजुकेटेड टीचर्स लिख सकते हैं। वेल एजुकेटेड यानी मेरे इस विद्यालय के जो शिक्षक हैं वह प्रशिक्षित हैं, वह अच्छी तरह से प्रशिक्षण लिए हुए हैं। I go to school every day, मैं प्रतिदिन विद्यालय जाता हूँ। एवरी डे यानी प्रतिदिन, एवरी डे की मीनिंग आपको कठिन लगे तो आप डेली भी लिख सकते हैं, दोनों का अर्थ एक ही है, प्रतिदिन या रोज़ाना। मैं प्रतिदिन विद्यालय जाता हूँ या जाती हूँ, एक ही, एक ही सेंस निकले। I love my school very much, मैं मेरे विद्यालय से बहुत प्यार करता हूँ। वेरी मच यानी बहुत ज़्यादा, है ना। आप वेरी मच नहीं लिखना चाहे तो आई लव माय स्कूल भी लिख सकते हैं। वेरी मच लिखेंगे तो और आप अपने निबंध को अच्छा बना सकते हैं। नेक्स्ट लास्ट पॉइंट है I proud of my school, मुझे मेरे विद्यालय पर बहुत गर्व है। प्राउड यानी गर्व, और होना भी चाहिए हमें हमारे विद्यालय पर गर्व, क्योंकि हम विद्यालय सिर्फ पढ़ाई करने नहीं जाते हैं, हमें विद्यालय से बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है। वहाँ से हम अनुशासन सीखते हैं, देशभक्ति सीखते हैं, हमारे दोस्तों और सहपाठियों के साथ अच्छे से रहना, मिलजुल कर रहना और हमारे शिक्षकों का आदर करना, हमें बहुत सारी खेल कूद सांस्कृतिक कार्यक्रमों में भाग लेना, देश के लिए काम करने के लिए प्रेरित हम सांस्कृतिक कार्यक्रमों में भाग लेकर होते हैं। इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें हमें स्कूल से सीखने को मिलती है। बच्चों यहाँ पर तेरह पॉइंट इसलिए डिस्कस कर रहे हैं हमने कि अगर परीक्षा में आप एक दो या तीन पॉइंट भूल भी जाते हो तो भी आपके पास कम से कम दस पॉइंट लिखने के रहें, इसलिए हमने यहाँ पे तीन एक्स्ट्रा पॉइंट लेके चले हैं ताकि आप एक दो पॉइंट भूल भी जाओ तो आपके दस पॉइंट पूरे हो जाएं। अब आइए जल्दी से आप स्पेलिंग्स देख लेते हैं। जो भी निबंध में हमने जो कठिन वर्ड आपको ऐसा लगता है कि जो कठिन वर्ड है तो यहाँ पर सभी शब्दों की स्पेलिंग, उच्चारण और उनके अर्थ मैंने लिख दिए हैं। आप जल्दी से आप इसे पढ़ लेते हैं अपन। गवर्नमेंट यानी शासकीय होता है, मिडिल यानी माध्यमिक, स्कूल यानी विद्यालय होता है, बेस्ट यानी सबसे अच्छा, विलेज यानी गांव, बिग यानी बड़ा, रूम यानी कमरा, टीचर यानी शिक्षक, स्टूडेंट यानी विद्यार्थी, लाइब्रेरी यानी पुस्तकालय, प्लेग्राउंड यानी खेल का मैदान, ब्यूटीफुल यानी सुंदर, गार्डन यानी बगीचा, वेल एजुकेटेड यानी प्रशिक्षित, एवरीडे या डेली दोनों का एक ही मतलब होता है, प्रतिदिन या रोज़ाना, वेरी मच बहुत ज़्यादा, प्राउड यानी गर्व। अगर इनमें से आपको किसी चीज़ के मीनिंग या पूरी मीनिंग्स आप नोट करो तो बहुत ज़्यादा बेहतर है। वीडियो को रोककर आप सभी मीनिंग्स नोट कर सकते हैं और पूरा जो आप निबंध है उसे भी आप कॉपी पेन लेके अच्छे से नोट कर लें, ताकि अभी से आप तैयारी करें। पूरा एक साल है आपके पास, जब भी अभी एक साल है पूरा आपके पास, जब भी एग्ज़ाम होगी तो आप अच्छे से लिख सकें। अगर एक पॉइंट भी आज आप रोज़ याद करते हो तो 10 दिन में आसानी से आपका निबंध तैयार हो जाएगा। इसलिए आप देख सकते हैं, आप या तो स्क्रीनशॉट ले लें या वीडियो को रोककर आसानी से लिख लें निबंध। मैं आपको दिखाते जा रहा हूँ, आप देख सकते हैं पूरा निबंध। तो बच्चों, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा, और अगर आपके कुछ भी डाउट हो या कुछ चीज़ समझ में नहीं आई हो तो आप आपने आपके सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूँगा। और आप मुझे बताएं कि english में किस टॉपिक में आपको समस्या आ रही है, उस विषय, उस टॉपिक्स पे, उस टॉपिक पे मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा ताकि आपकी समस्याएं सॉल्व हो सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को क्लिक करें, इससे हमारे आने वाले वीडियो आपको जल्दी से जल्दी, जैसे ही हम कोई भी नया वीडियो डालेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिससे आप वीडियो देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए बच्चों आपका अपना यूट्यूब चैनल Iqra English Class. धन्यवाद, जय हिंद। मिलते हैं अगले वीडियो में।